आज हम आये हुए हैं वागड की दो जिलो की सिमा पर जो पूल बना हुआ है माही पूल बना हुआ है जिस पर हम आये हुए हैं आज और आपको दिखाना चाहेंगे कि माही पूल आज कितनी उमर पार कर चुका है दोस्तों यहां पर आने से पहले लोगों का डर लगता है कि माही पूल को कैसे क्रोस किया जाए आज इसकी सिच्वेशन आप देखी रहे होंगे कि अगर आज पास से गुजरने वाले लोग अगर यहां से गुजरने कोशिश करेंगे तो उनके साथ क्या आप बिती हो सकती है तो तो मैं निशाद लिडोर आज से यही बताना चाहूंगा कि आज महाईपूल एक्पाइड एड में जा चुका है और यहां से गुजरने वाले लोगों को क्या डर सता रहा है कि महाईपूल कब अपनी उमर पूरी कर देगा तो आप सबसे चोटा सा निवेदन ये करना चाहूंगा कि हमारे यहां के जो जन प्रितिनिती हैं उनसे भी आप संपर करें और उन तक इस बात को पहुंचा है कि इस महाईपूल को जल्दी से जल्दी ठिक किया जाए और आने वाला समय के लिए इन लोगों की सुविदाओं को सुचारू रूप से पूर्ण किया जाए क्योंकि यह बड़े-बड़े दो टीएसपी शेत्यत्रे के दो जीलों को पर दिनी जीओं से भी मैं निवेदन करना चाहूंगा कि इस माही पूल की जो उमर पूरी हो चुकी है तो इसको जल्द से जल्द नया बनाने की विवस्ता की जाए जिसकी पहल आप सब के द्वारा की जाए तो इतना ही कहना चाहूंगा बाकी सब आप सब लोग इस मतलब ज्यादा से ज्यादा इस तो अपने बारे में बताएं और इस पूल की जती पूर्ति है उसके बारे में पूर्ति करें तो आने वाले समय में लोगों को इसकी सुविदाय मिल सकें तो आप सब से हाथ जोड़कर मैं निवेदन एक बार फिर करना चाहूंगा कि माही पूल को नया बनवाने के लिए आप सब एक बार अपनी पहल जरूर करें धन्यवाद निशान डेंडोर सागवाडा सागवाडा लाइव न्यूज जिहां लेटेश्ट खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए धन्यवाद